असलाम वेकूं गाइस कैसे सुभला अपनी तो आप लग सीप्स हो फिट फार को वागे जैसा कि आप सबको बता है ने पहले एक मुहरमा को डपी को वीजियों नहीं और आज हम एक और वीजियों लेकर आपके तुम्हें नहीं आजीर है और चलते हैं वीडियो के जाने दूनिया में रसुल आलाह के खानदान के मर्दों की शुजात और रसुल आलाह के खानदान के औरतों की पर्दे की मिसाल दिया करता था यजीद ने ये चाहा के आल रसुल के मर्दों को बेधर्दी से कतल किया जाए उनकी लाशों को पामाल किया जाए और रसुल आलाह की बेटियों को बेपर्दा करके बाजारों में फ्राया जाए लोगों के दिलों से उनके मर्दों की शुजात भी खत्म हो जाएगी और उन बेटियों की ख्याम को जलाके तारीख ने लिखा रसुल आल्लह की बेटियों के सरों से चादरों को लूटा गया कभी शिम्र बीबी सकीना को तमाचे मारता है कभी कोई जालिम बीबीयों को तादियाने मारता है जब फौज यजीद इमाम सज्जाद के पास पहुँची और चाहा के रसुल आल्लह के इस चराख को भी बुजा दे तो बीबी जैनब सलाम अलालेहा उन जालिमों से आके कहती है ऐ लोगो ये रसुल आल्लह के घर का आखरी चराख है अगर इसको बुजाना चाहते हो तो इससे पहले हम बीबीयों को भी शहीद कर दो यजीद के फौजीओं ने इमाम सज्जाद को हाथ लगाया तो उनका जिसम बुखार में घरम था फौज यजीद ने कहा ये तो बहुत ही बीमार है शायद रस्ते की सक्ती ही ना देख पाए और रस्ते में ही शहीद हो जाएगा बस बीबीयों को रस्यों से बांद के उस कैदी बीमार सैथ को जंजीरों में चकड़ के तौक के साथ कूफे औशाम की तरफ ले जाया गया तारीख ने लिखा रसुल्लाह के खानदान के मर्दों के सर नहिजों पे सवार थे और रसुल्लाह की बेटियां बेपरदा कहद हो के चल रही थी और फौजे यजीद जूम रही थी खुश हो रही थी कि हमने रसूल का बदला रसुल के खानदान से ले लिया अब जब हम यजीद के दरबार पहुँचेंगे तो वो हमारी जोली याकूत और मरजान और सोने से भर देगा लेकिन कूफे का कवर्णर अबेदला इबने जियाद ने पेगान अम भिजवाया के पहले रसूल अला के खानदान को कूफे लेकि आओ इनकी खुर्बत का तमाशा पहले मैं देखूंगा उसके बाद यजीद की दरबार लेके जाना उबेदला ने भी यही हुकम नाफिस किया कि जब कूफे में रसूल का खानदान आए तो हर कोई छट के उपर जाके इनको पत्थर मारे बस कूफे की कलियों से रसूल अला का खानदान गुजरता रहा कहीं से कोई पत्थर मारता है कहीं से कोई तोहीं करता है कहीं से कोई बागी कहता है बीबी जैनब और उम कुलसूम अपने नाना की उम्मत को देख के सबर करती हैं बस जैसे ही कूफे के दर्बार पहुंचे तो इपने जियाद ने कहा शिमर रसूल के खानदान के इस एक मर्द सजाद को क्यों छोड़ा है इसको क्यों नहीं कतल किया शिमर और जिस पर ईड़ो शिमर के बारे मैं नहीं पता शिमर का सलाम शायर हभी था और अज़र अज़र में प्रमाया है ये पाला सफेद वो लांबे और मलून होगा जो भी नसल का कूंग दिये गा हस के कहने लगा इन बनी हाशिम में कोई तो हो जो अपने मर्दों और उड़तों की गुर्बत का तमाशा देखे इपने सियाद भी जोर से हसने लगा इतने में बीबी जैनब फरमाती है ऐ जालिम अल्लाह के इनसाफ से डरो हम उन्हीं रसूल की बेटिया हैं जिन्होंने पूरी जिन्दकी अल्लाह के हुक्म के बगार अपनी सबान तक को हरकत न दी और तमाश फोजे यजीद को देखके बीबी जैनब फरमाने लगी हाँ मैं उसी अली की बेटी हूँ जिसकी जिल्फिकार से इसलाम को हमेशा फत्ह और काम्याबी मिली आई लोगो मेरा भाई हुसैन रसूल अल्लाह का नवासा था और पूरी जिन्दगी इसलाम की तबलीग करता रहा लोगों को अमन और महबत का पैगाम देता रहा क्या कुसूर था मेरे बाई का बताओ रोज महशर क्या मूँ दिखाओगे जब अल्लाह के महबूब के सामने तुम्हें पेश किया जाएगा फोज यजीद जोर जोर से हसने लगी और फीबी जैनब और इमाम सजजाद उन मुर्दा लोगों के मुर्दा जमीर को बेदार करने लगी इतने में अबने जियाद कहता है कि अपनी फत्ह का तमाशा किसको दिखाओँ कोई जालिम कहता है ऐए हमारे आका आपकी कायद में रसुल आल्लाह के खांदान से प्यार करने वाला मुखतार सकफी है उसको बलाओ वो कहता है हाँ मुखतार को लेके आओ बस जैसे ही जन्जीरों में जखड़के जनाब मुखतार सकफी को लेके आते है और अबनी जियाद खुशी से कहता है ऐए मुखतार तू तो अलाद रसूल औ अलाद अली का चाहने वाला है देख हमने इनका क्या हश्र किया जनाब मुखतार देखें के कटे हुए सर नोके नेधा पे बलंद है और अमाम हुसैन का सर इपनी जियाद के सामने रखा है और वो उसकी तोहीन कर रहा है उनको जलाल आया और चाहा इस मर जाना के बेटे के जिसम से सर को रख कर दो इतनी देर में हजरत मुखतार चीख के रोते हैं और रसूल लाह की दरबार में फर्याद करते हैं कि या रसूल लाह इन जालिम लोगों ने दौलत और ताकत के नशे में आपके खांदान के साथ वो जल्म किया जिसको तारीख कभी भुलाएगी नहीं फिर अपने जियाद ये हुकम देता है कि फत्ह का जशन तो अभी शाम में बाकी है रसूल लाह के खांदान को ऐसे ही कैदी बना के शाम की तरफ ने जाओ ताके यजीद ये जान ले कि हमने उसके हुकम के सामने रसूल के खांदान पे भी रहम न किया लेकिन अलाह का अदल अभी बाकी था तारीख ने लिखा जहां जहां से बीबी जैनब और इमाम सजजाद गुजरते गए अपने खुत्बों से लोगों के जमीर को जिन्दा करते गए वो लोग जो उनको पत्थर मार रहे थे आल रसूल के खुत्बों को सुनके उनकी आँखे नम होने लगी यहां तक के दर्बार यजीद में जब आल रसूल का काफला पहुंचा तो यजीद का महल यजीद पे लानत करने लगा और यूँ यह बगावत पूरी दुनिया में काइम हो गई आज भी यजीद के लिए हर मुसल्मान अपने दिल में नफरत रखता है आज भी हर मुसल्मान यजीद पे लानत करके आल रसूल के खम में अपनी आँखों को नम करता है सलाम हो हर उस आँख पे जो हमें हुसैन में रोती है जो रसूल्लाह की बेटियों की असीरी पे रोती है जो रसूल्लाह की बेटियों की असीरी पे रोती है जैसा लिया में देखा कि उस शिमर में दुनिया के माल के पीछ इतनी आखरत बिला दी और सौने के पीछे उसने यह नबी के खामदान को इसके जितने जिल्फ दिया इसके तो जा लबसे नहीं है बढ़ना किया कि अगर कोई गल्ती उताई होगी और तो महांका जीए गार अगर आपको वीडियो अगर आश्यवर्या होगा है आपको अनुदा ही यार कर चीण होगी। तो बिलते हैं नेप्स मेडियो पे राप्ता के लिए अल्दा आप्पीस